Hello everyone, आज की वीडियो का टॉपिक है कि उनके फीलिंग्स आपके लिए क्या है। अब ये वो कौन है? ये ऐसा इंसान है जो दिलो दिमाग पे आपके छाया हुआ है। तो अगर हाल फिलहाल आप ऐसे किसी पर्सन से टकराए हो जो आपके दिलो दिमाग पे छा रहा है और आपको नहीं समझ आ रहा है कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है, तो उस पर्सन को विजुलाइज कीजिए, उनका नाम मन में तीन बार लीजिए और फिर इस रीडिंग को देखिए। Hello, this is holistic healer Vedika Ojha और अगर आप astrology, numerology, tarot card reading में इंटरेस्टेड है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिले और टॉपिक अगर आप लोगों की पसंद का हो तो वो आप तक पहुंच पाए। अगर मेरी वीडियोज़ आप लोगों को अच्छी लगती है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, इससे मुझे इंस्पिरेशन मिलती है, साथ ही आप लोगों को समझने में आसानी भी होती है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए और मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनिए। अगर आप लोगों को कोई कन्फ्यूजन है या फिर आप लोगों के कोई सजेशंस है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेरे साथ शेयर कर सकते हो। आप लोगों के साथ इंटरेक्शन करना मुझे बहुत अच्छा लगता है। जो लोग CANDLE WAX READING के लिए नए हैं उन लोगों के लिए मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ। ये एक जनरल कलेक्टिव timeless reading होने वाली है। जनरल रीडिंग मैक्सिमम लोगों से रेजोनेट होती है, लेकिन हर किसी के साथ रेजोनेट हो ये ज़रूरी नहीं होता है। तो जनरल रीडिंग को जनरल रीडिंग के जैसे ही लीजिए, इसे पर्सनल रीडिंग ना समझे। collective reading यानी इसमें कोई ग्रुप डिवीजन नहीं होगा। अगर आपके करंट सिचुएशन से इसकी सिचुएशन मैच होती है तो ही आप लोगों ने आगे की रीडिंग देखना है। ज़बरदस्ती इस रीडिंग में फिट इन करने की कोशिश आप लोगों ने नहीं करना है। आप लोग जब भी इस रीडिंग तक पहुंचोगे ये रीडिंग आपके साथ मैच हो सकती है। इसके लिए कोई पर्टिकुलर टाइम नहीं है कि ये सिर्फ अभी के लिए मैच होगी, बाद में मैच नहीं होगी, ऐसा इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं होता है। तो पूरी पॉजिटिविटी के साथ आप लोगों की रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं दो कार्ड्स निकालूंगी आप दोनों के लिए, देखते हैं कि आप लोगों के एक दूसरे के लिए फीलिंग्स क्या है। उसके बाद हम लोग CANDLE WAX READING को स्टार्ट करेंगे। जब तक मैं कार्ड शफल कर रही हूँ आप लोग भी अपने मन को शांत रखें। आप लोगों के लिए जो कार्ड आया है वो फाइव ऑफ वॉन्ड का कार्ड आया है। तो मुझे लगता है कि आप एक इनर बैटल से गुजर रहे हो। आपके दिल में बहुत सारा थॉट प्रोसेस चल रहा है, ये सही है गलत है, ये एग्जैक्टली हो क्या रहा है। शायद आप आपके दिल को समझाना भी चाहते हो लेकिन आपका दिल आपकी नहीं सुन रहा है। आपके दिल और दिमाग की लड़ाई से आप लोग गुजर रहे हो। शायद आप इस इंसान का अटैचमेंट छुड़ा भी नहीं पा रहे हो और इनके साथ लाइफ में आगे भी नहीं बढ़ पा रहे हो और ये चीज़ें अब आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है। तो ये इंसान ऐसा है जिसने आपके मेंटल पीस को बर्बाद कर रखा है। आप लोगों की बेकरारी मैं यहाँ पे फील कर सकती हूँ। अब उस इंसान के लिए भी एक कार्ड ओपन कर लेते हैं। अब उनके लिए भी एक कार्ड ले लेते हैं।
उनके लिए जो कार्ड आया है वो व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड आया है, तो मुझे लगता है कि एक ऐसा इंसान है जो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है, वर्क ओरिएंटेड है, हर वक्त कुछ ना कुछ करते रहना इनको पसंद आता है और ये इंसान आपके लाइफ में एक टर्निंग पॉइंट लेके आया है। इनकी लाइफ में भी आप बहुत सारी हलचल या उथल-पुथल क्रिएट कर रहे हो, ऐसी भी एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। शायद आप लोगों की मीटिंग बहुत ही ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड तरीके से हुई है और जब आप लोगों ने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था तब आप लोग एक दूसरे से मिले हो, इसकी वजह से भी ये सारी चीज़ें, ये सारे चेंजेस एक्सेप्ट करना आप लोगों के लिए मुश्किल हो रहा है। तो आप भी उनके लाइफ में मेजर चेंजेस लेके आए हो, ऐसी ही एनर्जी मुझे उनके लिए फील हो रही है। अब उनके दिल के थॉट्स को और थोड़ा सा डिटेल में कवर कर लेते हैं। इमेज बनने में बहुत टाइम लग रहा है तो ये इंसान बहुत ज़्यादा सोचता है। आप लोगों के रिश्ते में फीलिंग्स तो बहुत ज़्यादा है लेकिन एक्शन बहुत कम है। हो सकता है कि एक दूसरे के लिए फीलिंग्स तो बहुत ज़्यादा है लेकिन कुछ भी एक्सप्रेस नहीं हुआ है, या फिर लाइकिंग का इजहार नहीं हुआ हो, या फिर कहना तो बहुत चाहते हैं लेकिन कह ही नहीं पाते हो, आप उन्हें नर्वस कर देते हो, ऐसा कुछ यहाँ पे हो रहा है। इनकी तरफ से आपको उतना भी अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिलता है, कोल्ड रिस्पॉन्स मिलता है, या फिर इन्होंने अभी आपको कुछ भी क्लैरिटी नहीं दी हो, ऐसी एनर्जी ही मुझे यहाँ पे फील हो रही है। और आपका मन इनसे कुछ सुनने के लिए बेकरार हो रहा है, इनके किसी अप्रोच के लिए बेकरार हो रहा है, या फिर कन्फेशन के लिए बेकरार हो रहा है, या फिर बस आप ये सुनना चाहते हो कि एक बार ये कह दे, बस अपनी लाइकिंग के बारे में बता दे, ऐसा कुछ आपका माइंडसेट मुझे यहाँ पे फील हो रहा है। बट ये इंसान है कि कुछ भी कहने को, बोलने को रेडी नहीं है, अभी तक कोई भी इमेज नहीं बनी है। जब इमेज बनी है तो बहुत बड़ी इमेज बनी है, यानी जब ये ओपन अप होंगे तब बहुत कुछ कह सकते हैं, बहुत सारी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कर सकते हैं, ऐसा कुछ मुझे यहाँ पे लग रहा है। इनके दिमाग में भी बहुत कुछ चल रहा है, आपको लेके ये बहुत कुछ सोचते रहते हैं और उनको भी ये नहीं समझ आ रहा है कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है और अभी इस वक्त आप क्यों मिले हो, ऐसा इनको लग रहा है। शायद आप लोगों की टाइमिंग जो है वो गलत हो सकती है, आप लोग लाइफ में एक्सपेक्टेड टाइम से लेट मिले हो या फिर गलत टाइम पे मिले हो, या फिर ऐसा कुछ है जिसको एक्सेप्ट करना आसान नहीं है, ऐसी एनर्जी ही मुझे यहाँ पे फील हो रही है।
तो ये दिखाते तो नहीं है, लेकिन ये बहुत कुछ फील तो ज़रूर करते हैं और ये जान के भी अनजाने बनते हैं। आप जो इनके बारे में सोचते हो, जो फील करते हो, इन्हें पता भी चल जाता है, लेकिन ये ज़ाहिर नहीं होने देते हैं। मुझे ये इंसान सप्रेस्ड एनर्जी में दिखता है, बहुत सारी चीज़ों को सोच के ये सही है, गलत है, ऐसा करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, ये सब सोच के ये कुछ कह ही नहीं पाता हो, ऐसा कुछ मुझे यहाँ पे लग रहा है। लेकिन कहना इनको बहुत कुछ है। शायद इनडायरेक्टली इनके बिहेवियर से पता भी चल जाता होगा, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है। वो आपकी अटेंशन बहुत ज़्यादा इंजॉय करते हैं। आप जो कभी-कभी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अपनी फीलिंग्स उनको बताते रहते हो या कन्वे करते हो उन तक, ये उनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन ये कहते कुछ भी नहीं है। कहीं ना कहीं आपकी अटेंशन इनके दिल को सुकून दे जाती है और ये इस बात पे हैरान भी हो रहे हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। शायद आपके लिए जो ये फील करते हैं ये इन्होंने कभी भी फील नहीं किया है। एक डिवाइन कनेक्शन ये आपके लिए फील करते हैं, बट शायद इनका लॉजिकल माइंड इतना ज़्यादा एक्टिव है कि ये इस चीज़ को समझ ही नहीं पा रहे हैं या फिर समझने के बाद भी एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन आपका असर अब इनके दिलो दिमाग पे हो रहा है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अब आपकी कही हुई बातें या फिर आपका गेस्चर इनके दिमाग पे, इनके दिल पे दस्तक दे रहा है और वो इनके दिमाग से नहीं जा रहा है। और ये खुद को बिज़ी रखते हैं, यानी जब भी आपके थॉट्स आते हैं ये आपसे ध्यान हटाकर और किसी चीज़ में अपना ध्यान लगा देते हैं, या फिर हो सकता है कि इनका बहुत ही ज़्यादा बिजी स्केड्यूल हो, वर्क में खुद को बिज़ी रखने की कोशिश करते हैं। आपके जो थॉट्स आते हैं उनको ये दिमाग से हटाने की भी कोशिश करते हैं, यानी ये खुद भी ट्राई कर रहे हैं कि आपसे दूर जाए या फिर और किसी के बारे में सोचे, लेकिन घूम फिर के आपका ही थॉट इनको आ जाता है या फिर घूम फिर के आप पे ही इनकी नज़र रुक जाती हो। ऐसी कुछ एनर्जी मुझे यहाँ पे फील हो रही है। ये चाहते तो है कि आपसे दूर जाए, बट जा नहीं पा रहे हैं। कहीं ना कहीं इनके बिहेवियर की वजह से आपको हर्ट भी हो जाता है और आपकी बेकरारी बढ़ भी जाती है, और ये सारी चीज़ें ये समझते हैं लेकिन कर कुछ नहीं पाते हैं या फिर करना चाहते ही नहीं हो, ये भी हो सकता है। बहुत ज़्यादा नेगेटिव है इस रिश्ते को लेके, यानी आपका तो इनके ऊपर बहुत अच्छा इंप्रेशन आया है, लेकिन आपका जो ये कनेक्शन है इसको लेके ये नेगेटिव है। इनको लगता है कि शायद ये उनकी पहुंच के बाहर है, ये सब कुछ हो ही नहीं सकता है, या फिर और भी कुछ चीज़ें ऐसी है जिसकी वजह से इनको लगता है कि यहाँ ट्राई करना ही बेकार है।
आपको लेके इनके दिल में बहुत सारे फीलिंग्स जाग रहे हैं जिसे एक्सेप्ट करना इनके लिए बहुत मुश्किल होते जा रहा है। शायद इनके साथ ऐसा हो रहा है कि जो इन्होंने कभी प्लान ही नहीं किया था, शायद इन्होंने ऐसे सोचा था कि इस रास्ते जाना ही नहीं है और उस रास्ते इनको जाना पड़ रहा हो, इसकी वजह से भी ये परेशान हो रहे हैं। कभी-कभी हम लाइफ के लिए कुछ प्लान नहीं करते हैं और हमारी लाइफ हमारे लिए और ही कुछ प्लान कर देती है। तो वो जो शौक है वो मुझे इनके दिल में समझ में आ रहा है। आपको ये बहुत अच्छा इंसान समझते हैं, आपके थॉट्स को ये रेजिस्ट नहीं कर पा रहे हैं। धीरे धीरे अब आप इनके दिलो दिमाग पे छा रहे हो और आपकी हरकतें, आपका गेस्चर, हो सकता है आपकी स्माइल पे ये फ़िदा हो रहे हो, ऐसा कुछ मुझे यहाँ पे लग रहा है। ये आपके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं और एक्सप्लोर करना चाहते हैं कि कैसे लगता है, लेकिन इनको भी नहीं पता है कि एग्जैक्टली इस रिश्ते की मंजिल क्या है, इस रिश्ते को क्या नाम देना चाहिए, ये भी इनको पता नहीं चल रहा है या फिर इनको ये समझ नहीं आ रहा हो। ऐसा कुछ अनयूजुअल बॉन्ड मुझे आप दोनों के बीच में दिख रहा है। इनके लाइफ में जो एम्प्टीनेस था वो आप भर रहे हो। सब कुछ होने के बावजूद भी बहुत सारी कमियां थी इनके लाइफ में जो आपके आने से दूर तो हो गई है, और ये शायद आपको बताना भी चाहते हैं लेकिन आपको बता नहीं पा रहे हैं। आप जो इनके मूडीनेस को हैंडल कर लेते हो या फिर इन इनके थॉट प्रोसेस को जो आप समझ लेते हो, ये इनको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। इनको लगता है कि आप इन्हें मैनेज कर लोगे, इन्हें हैंडल कर लोगे, या फिर आप जैसे इनको समझते हो वैसा और कोई नहीं समझता होगा, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है। आपकी ऑनेस्टी इनको बहुत अच्छी लगती है। आप जो है जैसा है बोल देते हो और इनसे ये हो ही नहीं पाता है। आप जो ऑनेस्ट हो अपने फीलिंग्स को लेके, ये इनको अच्छा लगता है। एटलीस्ट आप जैसे हो वैसे सामने तो हो, इस बात का ये शुक्र भी मनाते हैं। इनको कुछ ट्रस्ट इश्यूज तो डेफिनेटली है, लेकिन आपके ऊपर ट्रस्ट करने का इनका दिल करता है। उनको लगता है कि आप इनका भरोसा कभी नहीं तोड़ोगे। लेकिन किसी भी कमिटमेंट के लिए ये इंसान मुझे रेडी नहीं दिख रहा है। अभी इनकी पोजीशन ही ऐसी है कि ये किसी कमिटमेंट के बारे में सोच ही नहीं रहे हैं, या फिर इनके लिए बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो सकता है कोई कमिटमेंट देना। प्रेजेंटली तो ऐसा ही कुछ मुझे यहाँ पे लग रहा है।
और वो आपको क्लैरिटी तब देंगे जब इनको खुद को क्लैरिटी आएगी। इनको भी पता नहीं चल रहा है कि एग्जैक्टली ये चल क्या रहा है। कभी-कभी जब हमारा सोल कनेक्शन या फिर जो ट्रू लव कनेक्शन आ जाता है हमारे लाइफ में, तब हमारी लाइफ में एक इम्पैक्टफुल मीटिंग हो जाती है, वैसा कुछ ये आपको लेके समझ रहे हैं। तो आपका मिलना इनके लाइफ में एक इम्पैक्टफुल मीटिंग तो है, बट ये उसको डिकोड नहीं कर पा रहे हैं या फिर उसे समझ नहीं पा रहे हो, ऐसी कुछ उलझन मुझे उनकी तरफ से दिखाई दे रही है। कुछ चीज़ों की वजह से ये खुद को रोक देते हैं, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लगता है। कई बार वो सोचते हैं कि आपसे कुछ कहे, आपसे कुछ बोले, लेकिन जब बोलने के लिए सामने आते हैं तब और ही कुछ बातें कर देते हैं और जो कहने की कोशिश कर रहे थे वो कह ही नहीं पाते हैं। तो आप इनको नर्वस भी कर रहे हो, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है। कभी-कभी जो इंसान हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और स्पेशल हो जाता है, उनके सामने हम नर्वस हो जाते हैं, वैसा कुछ यहाँ पे हो रहा है। मुझे लगता है कि शायद इन्होंने आपको रिजेक्ट किया है या फिर पूरी तरीके से एक्सेप्ट नहीं किया है, बट अब आप इनके दिलो दिमाग में छा रहे हो और इनको अब लगता है कि अब कैसे बताएँ, अब आपका क्या रिएक्शन रहेगा, ये सब चीज़ें इनके दिमाग में चल रही है। तो बहुत कुछ चेंजेस इनके दिलो दिमाग में आ रहे हैं और बहुत सारी फीलिंग्स आपके लिए जाग रही है। आप या वो स्पेक्ट्स लगाते होंगे, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है। वर्क रिलेटेड या फिर वर्क प्लेस की मीटिंग के चांसेस भी मुझे यहाँ पे लग रहे हैं, या फिर टेक्सटिंग के ज़रिए आप लोग टच में हो, ये भी हो सकता है। आपका नोटिफिकेशन में नाम आते ही ये इतने खुश हो जाते हैं कि क्या बताएँ, भले ही वो नॉर्मल सा टेक्स्ट क्यों ना हो। या फिर टाइपिंग देख के ही खुश हो जाते हैं कि आप कुछ टाइप कर रहे हो, वो देख के ही इनको बहुत अच्छा लगता है। इनकी आंखें आपको ढूंढते रहती है, शायद मोबाइल में, शायद आसपास।
मिलने के बाद कुछ करेंगे नहीं, बट ढूंढते तो ज़रूर है। तो आपका इक्वेशन चाहे जो है बहुत ज़्यादा अनयूजुअल है और अनकन्फेस्ड फीलिंग्स यहाँ पे बहुत सारी है। उनको लगता है कि आपने बिना बोले ही समझ जाना चाहिए कि इनके दिल में क्या चल रहा है, क्योंकि इनके लिए ये बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है जो फील कह रहे हैं वो कह पाना या फिर उसे एक्सेप्ट कर पाना, ऐसा कुछ मुझे यहाँ पे लग रहा है। शायद इन्होंने ये सोचा है कि अगर थोड़े दिन तक ऐसे ही फीलिंग्स रहे तो फिर आपसे कुछ कहेंगे। तब तक ये आपको परख रहे हैं, आपको माइन्यूटली ऑब्जर्व कर रहे हैं, आप क्या सोचते हो ये समझ रहे हैं, या फिर आप किस टाइप के इंसान हो ये और थोड़ा सा बेहतर जानने की कोशिश कर रहे हैं। और थोड़े टाइम के बाद जब ये श्योर हो जाएंगे तब ये कुछ आपको कह सकते हैं। पहले ये श्योर होना चाहते हैं, क्योंकि ये इंसान बहुत ही ज़्यादा सोच समझ के डिसीजन लेने वालों में से है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा टाइम तो लगाता है। जो दिल में आ गया वो कह दिया, ऐसा इनका नेचर नहीं है। तो इनके फीलिंग्स में चेंजेस तो बहुत आ रहे हैं और ये आपसे दूर जाने की कोशिश कर तो रहे हैं, लेकिन दूर जाने के बाद ये आपके और ज़्यादा करीब आने वाले हो, ऐसा ही मुझे यहाँ पे लग रहा है। शायद ये और किसी लोगों से मिलने की भी कोशिश कर रहे हैं, उनसे मिलने के बाद तो इनको और ही ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी कि ये जो आपके लिए फ़ील करते हैं वो और किसी के लिए फ़ील नहीं करते हैं। जो आपके साथ वो इतना कंफर्टेबल है वो और किसी के साथ कंफर्टेबल नहीं है। ये सारी क्लैरिटी इनको जल्द ही आने वाली हो, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। तो करंटली ये इंसान है तो बहुत कंफ्यूज, बट ये परखना चाह रहा है, अपनी फीलिंग्स को लेकर श्योर होना चाह रहा है, और फिर ये जब एकदम श्योर हो जाएंगे तब ये कुछ आपसे कह सकते हैं। तो आपको वेट तो बहुत ज़्यादा करा रहे हो, ऐसा ही कुछ मुझे यहाँ पे लग रहा है। जो आपको क्लैरिटी मिल गई है वो क्लैरिटी इनको फ्यूचर में मिल सकती है। इनको अभी इतना तो समझ में आ गया है कि कुछ डिफरेंट है, लेकिन एग्जैक्टली क्या ये इनको समझ नहीं आ रहा है।
जैसे आप अभी इनके लिए बेकरार हो रहे हो, इनकी फ्यूचर एनर्जी में ये भी आपके लिए बेकरार हो सकते हैं, क्योंकि शुरुआत हो गई है। थॉट प्रोसेस में हलचल तो डेफिनेटली हो गई है। धीरे धीरे अब आपके बारे में ही ये इंसान सोचते जा रहा है, आपको परख रहा है। बैक ऑफ द माइंड अब आप ही के थॉट्स चल रहे हो, ऐसा भी मुझे यहाँ पे लग रहा है। शायद ये दिल ही दिल में आपसे बहुत सारी बातें भी करते हैं। आप में कुछ डिफरेंट बात तो ज़रूर है जो इन्होंने किसी के लिए महसूस नहीं की है। हो सकता है आपका थॉट प्रोसेस डिफरेंट हो या फिर आप लोगों का रहन सहन चार लोगों से डिफरेंट हो। कुछ यूनिकनेस आप लोगों में है जो इनको बहुत अट्रैक्ट कर रही है। एक पुल एंड पुश वाला जो बॉन्ड है ना, वो मुझे आप लोगों के बीच में दिख रहा है। यानी कभी तो ये आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड फील करते हैं, कभी आपसे दूर जाने की कोशिश करते रहते हैं। आप लोगों का सफ़र इतना इंटरेस्टिंग है कि आप लोगों ने मंजिल के बारे में ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए, यही कहूँगी मैं आप लोगों के लिए। और आज की इस रीडिंग को यही एंड करते हैं। तो ये था मेरा एनालिसिस आज की रीडिंग के लिए। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आप लोगों को इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव लगी हो और आप आपके लाइफ से रेजोनेट भी कर पाए हो। आज की मुलाकात बस इतनी, फिर मिलेंगे इसी चैनल पर। Till then bye and take care.